सो हेलो गाइज, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Ray Transfer Matrix. देखिए ये एमएससी का टॉपिक है बेसिकली, और ये कई बार बीएससी में भी पढ़ाया जाता है। देखिए Ray Transfer Matrix होता क्या है तो समझिएगा। अब भी कभी भी कोई रे आपका किसी लेंस के साथ में या फिर मान ले कोई मिरर है वहाँ पे ऐसे ट्रेवल कर रही है, तो हमें इसका पोजीशन फाइंड करना, ये कह सकते हैं कि after the reflection, after the refraction, after the translation, ये क्या उसकी पोजीशन होगी, कहाँ इमेज फॉर्म करेगी, उस लेंस का फोकल लेंथ क्या होगा, ये सब चीज़ें हम Ray Transfer Matrix से सोल्व कर सकते हैं। इसकी नीड क्या है, सबसे पहले इसकी बात करते हैं। देखिए नीड के लिए बात करें तो हमें ये पता होना चाहिए कि हम ये क्यों पढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले हमारे पास फॉर्मूला होता है जैसे one upon V minus one upon U is equal to one upon F. But इस फॉर्मूला का यूज इतना है कि आप फोकल लेंथ, इमेज डिस्टेंस ये सब फाइंड कर सकते हो, बट एक लिमिटेड सर्कमस्टेंसेज हैं कि आपको एक लेंस या दो लेंस तक ही फॉर्मूलाज आपके वैलिड्स हैं। आपके पास जब नंबर ऑफ लेंसेज होंगे, डिफरेंट डिफरेंट बिटवीन डिस्टेंस होगा। मान लेते हैं यहाँ पे कोई, अ, ये लेंस लिखा हुआ कॉनकेव, फिर एक लेंस रखा हुआ कॉनकेव, फिर एक यहाँ पे लेंस रखा हुआ कॉन्वेक्स। तो अगर डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंस है तो आपके फॉर्मूलाज काम नहीं करते। उस केस के सिनेरियो में हमें काम आता है Ray Transfer Matrix. Ray Transfer Matrix useful है किसी भी टाइप का कोई भी आपका हार्ड लाइक क्वेश्चन हो जिसमें हमें डिफरेंट डिफरेंट lenses दिए हों, डिफरेंट डिफरेंट mirrors दिए हों और हमें इमेज का डिस्टेंस फाइंड करना हो या फोकल लेंथ फाइंड करना हो, anything related to geometrical optics, वो हम Ray Transfer Matrix से फाइंड कर सकते हैं। चलिए समझते हैं ये काम कैसे करता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, जैसे Ray Transfer Matrix के अंदर हम translation मैट्रिक्स की बात करते हैं। कई टाइप की मैट्रिक्स होती हैं। जैसे मान लेते हैं कोई रे आपका ट्रांसलेट कर रहा है, ठीक है। अब वो ट्रांसलेट कई टाइप से हो सकता है, एंगल को चेंज करके ट्रांसलेट हो रहा है या फिर विदाउट एंगल चेंज ट्रांसलेट। जैसे मान लेते हैं सबसे पहला इजी केस लेते हैं, जैसे कोई रे है वो यहाँ से चल के आया यहाँ तक, ठीक है। अब हमें बताया गया कि इस रे का इस पॉइंट से इस पॉइंट तक आने में जो ट्रेवल हुआ, अब उसका हमें फाइनल मैट्रिक्स बनाना है कि इस बी पॉइंट के ऊपर जो हमारे कोऑर्डिनेट्स हैं। देखिए हम Ray Transfer Matrix में बेसिकली एक तो हम हाइट के ऊपर बात करते हैं और दूसरा एंगल के ऊपर बात करते हैं। दो चीज़ों से हमें मैट्रिक्स बनाना होता है। अब इन दोनों का हमें फाइनल फॉर्म लेके आना है in the terms of initial, कि कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई करें, ऐसा मैट्रिक्स मल्टीप्लाई कर दें कि हमें फाइनल कोऑर्डिनेट्स मिल जाए। सिंपल, इज वेरी सिंपल. तो फॉर translation मैट्रिक्स ना ही हमारा एंगल चेंज हो रहा है, ना ही हमारा हाइट चेंज हो रहा है। इतना ही हाइट यहाँ पे था, सेम हाइट यहाँ पे है। तो इसका जो मैट्रिक्स बनता है वन जीरो जीरो वन। ऐसा क्यों होता है वो भी आप समझ सकते हैं। देखिए जैसे मैं कहूँ कि ऐसा क्यों हुआ, तो देखिए मेरे को क्या लेके आना है, वाई प्राइम और अल्फा प्राइम। मैंने मान लेता हूँ कि ये फाइनल पॉइंट का एंगल एंड हाइट है, वाई प्राइम हाइट है, ये इसको मैं बोल देता हूँ हाइट। किसी भी Ray Transfer Matrix के अंदर आपका ये दो एलिमेंट होते हैं, एक हाइट होता है, एक आपका एंगल होता है, ठीक है। तो ये दो कोऑर्डिनेट्स हम लिखते हैं। इन दोनों का जो वैल्यू होगा वो देखिए मैंने लिखा वन जीरो जीरो वन।
into Y initial मान लेता हूँ, ये अल्फा मान लेता हूँ एंगल, ठीक है। इसको आप मल्टीप्लाई करके देखिए, y prime is equal to कितना आ रहा है यहाँ पे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वाई ही आएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो अल्फा आ जाएगा। इसका मतलब लेफ्ट साइड में वाई प्राइम अल्फा प्राइम, ये सही आया कि नहीं आया, क्योंकि मैंने आपको इनिशियली बता दिया था कि translation जब होता है पैरेलल translation तो उसमें एंगल चेंज नहीं होगा, ना ही आपका हाइट चेंज होगा। तो बेसिकली दोनों चीज़ें सेम होनी चाहिए, यहाँ पे भी सेम आ रही है। इसका मतलब हमारा एजम्पशन जो भी हमने लिया है कि वन जीरो आइडेंटिटी जो है, अगर कुछ भी चेंज नहीं हो रहा था मतलब हम कह सकते हैं कि वो मैट्रिक्स आइडेंटिटी होगा। तो translation मैट्रिक्स जो Ray Transfer Matrix बोलते हैं वो आइडेंटिटी होगा। नेक्स्ट मैट्रिक्स जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके हर टाइप के ज्योमेट्रिकल में, जो लेंसेज का होता है, जो काफ़ी बार हमें पूछा जाता है कि एक लेंस है, इतनी डिस्टेंस है, डिस्टेंस का तो ये बेसिक है। अब अगर मान लेते हैं <clears throat> कि दो लेंसेज के बीच में, पहले ये भी पढ़ लेते हैं, चलो दो लेंसेज दिए हुए हैं हमें और उनके बीच में कोई रे ट्रेवल कर रहा है, मान लेते हैं यहाँ से यहाँ तक ऐसे ट्रेवल किया, डी डिस्टेंस है बीच का। तो अगर आपको इसका मैट्रिक्स लिखना है बिटवीन दी lenses, तो आपका जो translation मैट्रिक्स है उसको आप बेसिक जो translation मैट्रिक्स उसका डिनोशन होता है one D one and zero, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, जब भी आपका डिस्टेंस डी होता है lenses के बीच में या डिस्टेंस डी ट्रेवल करता है रे, तो हमें डिस्टेंस को यहाँ लिखना है, बाकी वन वन एलिमेंट होगा, ये एलिमेंट जीरो होता है। किसी भी Ray Transfer Matrix में चार एलिमेंट होते हैं, ए बी सी डी। आपको आगे बताऊंगा कि ये क्या-क्या होते हैं, जैसे हम डिराइव करेंगे फॉर द लेंस, refraction के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो हम अभी डिराइव करने वाले हैं। चलिए तो पहले उसका डेरिवेशन देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये है हमारा lenses के लिए डेरिवेशन, ठीक है, लेंस के लिए हमारा डेरिवेशन है फॉर Ray Transfer Matrix. तो चलिए इसको फाइंड करते हैं Ray Transfer Matrix को। यहाँ क्या हो रहा है, तो ए पॉइंट से हमारा जो एंगल वगैरह है सी पॉइंट का हमने देख लिया, यहाँ से रे स्टार्ट हुआ, देखिए बेसिकली इस पॉइंट से रे ट्रांसफर हुआ, यहाँ पे गया और फिर ये थोड़ा रिफ्लेक्ट हो गया। अब हमें बताना है कि आफ्टर रिफ्लेक्शन हमारा क्या कंडीशन है, आप खुद बता सकते हैं। यहाँ पे हाइट चेंज नहीं हुआ है, refraction में क्या नहीं हो सकता, देखिए आपको ये पता होना चाहिए, refraction जब भी होता है तो उसमें आपका हाइट सेम रहता है at the behind the point, like हम कह सकते हैं पॉइंट के पहले and after the point that height will be going to be same. Now हमें अगर मैट्रिक्स लिखना है तो हमारा हाइट सेम होना चाहिए। हाइट कब सेम होगा, जब यहाँ पे जो मैंने मैट्रिक्स बनाया था अभी अभी थोड़ी देर पहले ए बी सी डी, अगर बी एलिमेंट जीरो हो जाएगा तो यहाँ पे वाई अल्फा लिखना पड़ेगा इनिशियल पॉइंट, तो अल्फा से मल्टीप्लाई करना जीरो आएगा। ये अभी समझेंगे आप कि इनिशियल और फाइनल का हाइट सेम है, मतलब एंगल का मैटर नहीं आएगा। बट यहाँ पे एंगल चेंज हुआ है, पहले आप देखिए थीटा वन था, अब थीटा टू हो गया है, मतलब एंगल तो चेंज हुआ है यहाँ पे। चलिए इसको सोल्व करते हैं मैट्रिक्स को, कैसे करेंगे, ये काफ़ी ईजी है। इस मैट्रिक्स से आप फोकल लेंथ, एनीथिंग, आप मैग्निफिकेशन फाइंड करना, सभी कुछ फाइंड हो जाएगा। थोड़ा साथ बना रहिए। देखिए सबसे पहले हम लिखते हैं इसके लिए थीटा वन कितना हुआ, तो थीटा वन हमें पता है थीटा प्लस अल्फा हुआ, ठीक है यहाँ तक। नेक्स्ट हम बात करते हैं थीटा टू की। थीटा टू कितना है यहाँ पे, थीटा आर प्लस फाई है यहाँ पे, ठीक है। अच्छा ये फाई था, अल्फा नहीं था, ये फाई था।
थीटा प्लस फाइव था। ओके, तो यहाँ पे थीटा वन हमें थीटा प्लस फाइव दे रखा है, theta two theta R plus phi दे रखा है। तो चलिए पहले लिख लेते हैं स्नेल्स लॉ से कैसे होगा। देखिए स्नेल्स लॉ क्या कहता है कि आपका जो एन वन है sine theta I is equal to N two sine theta R, ये होता है रिफ्लेक्शन जो आपका स्नेल्स लॉ होता है। हमें पता है स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशन से हम इसको क्या लिख सकते हैं, N one theta I is equal to N two theta R. अब हम थीटा आई और थीटा आर की वैल्यू इस इक्वेशन से पुट कर देंगे जो इन दोनों इक्वेशन से, तो ये कितना हो जाएगा। देखिए एन वन थीटा आई को हम लिख सकते हैं थीटा वन माइनस फाइव और ये हो जाएगा आपका एन टू और ये कितना हो गया थीटा आर का value theta two minus phi. ठीक है, तो हम यहाँ से जो है एक तरीके से एन वन और एन टू का हमें फाइनली एंगल क्या फाइंड करना है, थीटा टू। हमारा टारगेट क्या है, थीटा टू फाइंड करना। क्योंकि देखिए हमने मैंने पहले थोड़ी देर पहले बताया आपको कि हमें वाई टू जो फाइनल डिस्टेंस है और थीटा टू का रिलेशन फाइंड करना है एक मैट्रिक्स से वाई वन और थीटा वन से। ठीक है, तो यहाँ पे वाई वन वाई टू तो सेम है बेसिकली, तो इसको हम वाई टू वाई वन इक्वल लिख दिए, बट यहाँ पे जो मैट्रिक्स आएगा उसी को तो हम Ray Transfer Matrix बोलेंगे ना, वही तो बताएगा कि, कि हमें फाइनली क्या मिल रहा है। तो देखिए उसके लिए मैं ये कह रहा हूँ, तो हमें थीटा टू ये सब हो गया। अब हमें इस इक्वेशन से हमें बेसिकली थीटा टू का वैल्यू फाइंड करना है। देखिए कितना आ रहा है, तो इस इक्वेशन को जब हम थीटा टू फाइंड करेंगे तो ये हो जाएगा N one by N two theta one minus phi plus यहाँ पे फाइव हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे हो गया हमारा फाइव कॉमन ले लेंगे, N one by N two plus one और ये हो जाएगा plus theta one N one by N two. तो ये आप चेक कर सकते हैं कि हमारा थीटा टू का वैल्यू इतना आया। अब आपको मैट्रिक्स लिखना काफ़ी सिंपल है, मैंने बोला हाइट तो सेम है, देखिए हाइट तो हमारा सेम है, यहाँ पे एक सेकेंड, यहाँ पे जो है थीटा वन लिखेंगे तो ये हाइट तो हमारा सेम रहेगा, सिर्फ एंगल चेंज होगा वाई टू थीटा टू। तो मैट्रिक्स कितना होगा, क्या मल्टीप्लाई करूँ यहाँ पे, ये है मैं हमारा इनिशियल चीज़। तो देखिए वाई टू के लिए मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ वन और जीरो, क्योंकि आपका Y two equal to Y one है। तो अब थीटा टू का कॉफिशिएंट क्या है, फाइव और थीटा वन का देख लीजिए। अब फाइव को मेरे को कुछ लिखना पड़ेगा क्योंकि हमारे पास थीटा वन के टर्म्स में है आंसर। तो फाइव क्या होता है देखिए, फाइव हमारा इस डायग्राम से देख सकते हैं आप, यहाँ से देखिए फाइव जो है मेरा वाई अपॉन आर बोल सकता हूँ, ये हाइट जो है वाई है और ये रेडियस आर है इसका। तो यहाँ पे फाइव का वैल्यू कितना हो जाएगा, वाई डिवाइड बाई आर. तो ये बेसिकली हमारा हो गया है इक्वेशन जो है कुछ ऐसा बन गया है। इसको मैं थोड़ा और शॉर्ट कर देता हूँ, one minus N one upon N two into one upon R into Y plus Y one है plus N one by N two into theta one. तो यहाँ पे जो एलिमेंट आएगा वो आएगा one minus N one by N two into one upon R और सेकंड एलिमेंट हो जाएगा N one upon N two. अब आप इन दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको फाइनल आंसर मिल जाएगा वाई टू और थीटा टू का। यही हमारा लेंस के अंदर refraction के लिए Ray Transfer Matrix है। आगे आने वाले वीडियो में हम इसके लिए काफ़ी क्वेश्चन सोल्व करेंगे जिससे आपको थोड़ा और क्लियरिटी आएगा। अब ये जो है बेसिकली ये क्या शो करता है, ये एलिमेंट आपका एक तरीके से फोकल डिस्टेंस ही तो है, one upon R into one minus N one upon N two, ये क्या है, फोकल डिस्टेंस है।
सिंपल। तो इस तरीके से हम फोकल डिस्टेंस फाइंड कर लेंगे जो ये वाला एलिमेंट है, क्योंकि यहाँ पे हाइट सेम है तो यहाँ पे इस एलिमेंट को यहाँ पे वैसे बोलते हैं मैग्निफिकेशन। जब भी आपका जनरल मैट्रिक्स होता है, आप किसी भी मैट्रिक्स को लिखेंगे उसके अंदर ये Ray Transfer Matrix में मैग्निफिकेशन दर्शाता है ए, और ये जो सी एलिमेंट है यहाँ पे इस एलिमेंट को हम सी बोलते हैं, सी एलिमेंट हमारा फोकल डिस्टेंस का इन्वर्स होता है। इसी प्रकार से डी एलिमेंट जो होता है वो हमारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का रेशियो होता है। तो ये सब हम जो है नेक्स्ट लेक्चर में हम इसका फिजिकली सिग्निफिकेंस के साथ में हम क्वेश्चन के साथ शो करेंगे तो काफ़ी आपको क्लियर हो जाएगा। अभी तक हमने सिर्फ Ray Transfer Matrix यहाँ पे डिराइव किया है। आई थिंक आपको समझ में आया है। कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट में पूछ सकते हैं। Thank you.